नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे YouTube channel R K education में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने SSC 10+2 जो SSC CHSL 10+2 की वैकेंसी आई थी उसके लिए अगर आपने फार्म अप्लाई कर दिया है तो आपको एक बार अपना फार्म जो है एप्लीकेशन स्टेटस जो है चेक कर लेना चाहिए कि आपका फार्म जो है एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, आपका कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है। तो किस प्रकार से चेक करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊँगा। तो चैनल पर नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, हमारे चैनल के माध्यम से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, सर्वप्रथम आपको आना है मोबाइल स्क्रीन में। मोबाइल स्क्रीन में आने के बाद आपको SSC डाल के सर्च कर लेना है। गूगल क्रोम ब्राउजर में आना है, SSC डाल के सर्च करोगे यहाँ फर्स्ट ही ऑप्शन आपको दिखाई देगा staff selection commission, home page यहाँ पर इसका दिखाई देगा SSC का। तो यहाँ इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको SSC की ऑफिशियल साइट पर ले जाएगा, जहाँ से आपने SSC का फार्म अप्लाई किया होगा और आप जहाँ से लॉगिन करते होंगे। तो यहाँ आने के बाद यहाँ SSC की ऑफिशियल साइट पर आ जाओगे, जहाँ से आप जो है अपना फार्म कंप्लीट किए होंगे। तो यहाँ आओगे तो यहाँ आपको राइट साइड में यहाँ आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ लॉगिन के ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ लॉगिन के बटन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। अगर आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड नहीं पता है तो आप अपना ईमेल चेक कर लीजिए, आपके ईमेल पे जो है रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड गया होगा। तो यहाँ हम यहाँ पर आपको कैप्चा कोड फिल करके जो है यहाँ लॉगिन के बटन पर क्लिक करके दिखाते हैं कि किस प्रकार आपको चेक करना है एप्लीकेशन स्टेटस को। तो यहाँ आने के बाद यहाँ जैसे लॉगिन करोगे तो यहाँ फर्स्ट ही ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा combined high secondary 10+2 level examination 2023। यहाँ पर इसका जो है लास्ट डेट जो था यहाँ पर लास्ट डेट बीत गया है। उसके बाद यहाँ आओगे देखोगे तो यहाँ बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ आने के बाद आपको जो है यहाँ देखोगे तो यहाँ एक ऑप्शन आपको एप्लीकेशन स्टेटस का दिखाई देगा और यहाँ पेमेंट स्टेटस, एप्लीकेशन स्टेटस का यहाँ ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक कर देना। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपका एप्लीकेशन स्टेटस जो है कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है तो आपको दिखाई देगा। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे कि किस प्रकार आपको जो है चेक करना है, आपका आसानी से दिखाई देगा। तो इस पर हम क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो यहाँ क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस जो है यहाँ पर हमारा जो है सभी कुछ एक्सेप्ट बता रहा है, एक्सेप्टेड यहाँ बता रहा है। यहाँ पर ये सभी हमारा जो है फीस पेमेंट जो है सभी कुछ हमारा जो है एक्सेप्टेड बता रहा है। यहाँ नीचे देखोगे तो यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस जो है यहाँ पर हमारा, हमारा जो है प्रोफेशनली यहाँ पर आपका जो है आपका अगर इस प्रकार से बता रहा है, यहाँ पर एक्सेप्टेड बता रहा है, सभी कुछ जो है एक्सेप्ट बता रहा है, तो आपका जो है एडमिट कार्ड जारी होगा। अगर आपका इनकम्प्लीट बता रहा है या रिजेक्ट बता रहा है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपका जो है एडमिट कार्ड नहीं आएगा। यहाँ पर हमारा जो है सभी कुछ एक्सेप्ट है, इसीलिए हमारा एडमिट कार्ड।